सुषान सिंग राजपूत की मौत ने हम सब को जिन जोड के रख दिया है मगर कुछ लोग जो इस चीज में माहिर है कैसे पहला नेरटिव चलाना है वो इस तरह से चला रहे हैं कि हाँ जिनका दिमाग कमजोर होता है वो ये डिप्रेशन में आते हैं स्टैनफोर्ड की स्कॉलर्षी वो रैंक होलडर है इस एंट्रेंस और एंजिनेरी उसका दिमाग कमजोर कैसे हो सकता है अगर आप देखें उनके कुछ लास्पोस क्लियरली कह रहे है कि लोगों को बैक करें कि प्लीज मेरी विल में देखो मेरा कोई गौड़ फादर नहीं है मुझे निकाल दिया जाएगा इस इंडस्ट्री से अपने इंट्रिव्य में वो जाहिर कर रहे है कि मुझे क्यों नहीं इंडस्ट्री अपनाती है I feel like a leftover तो क्या इसमें इस हाथ से की कोई बुनियाद नहीं है किस तरह से अगर किसी और स्टार कीप ने इस तरह से छे साथ के साल के स्पैन में काय पोचे जैसे उनको कोई डेब्यू की कोई अग्नॉलिश्मेंट कोई अवर्ड नहीं मिला या केदार नात या दोने या चिछोरे जैसे फिल्म गली बॉए जैसी एक वाहियत फिल्म को सारे वाड मिलते हैं चिछोरे is the best film and the best director उनकी फिल्म को कोई अग्नॉलिश्मेंट नहीं हमें आप से कुछ नहीं चाहिए हमें आपके फिल्में नहीं चाहिए लेकिन जो हम खुद करते हैं आप हमारे अग्नालिज्मेंट क्यों नहीं हमें देते हैं मैं फिल्म टॉल्माइं की फिल्में डारेक्ट करती हूँ उनको superheat film को ये फ्लॉक भोशित करते हैं, मुझे 6 केसिस क्यों डाले गए, क्यों मुझे जेल में डाले की कोशिश की गई, और मुझे इनके जो चम्चे जर्नलिस्त हैं, वो शुषान जैसे लोगों पे जो blind items लिखते हैं, कि वो psychotic है, neurotic है, addict है, संजदत के addiction तो आपको बहुत क्यूट लग उसने, he didn't remember what his mother told him, उन्होंने कहा कि तुम्हारा कुछ नियोगा, वो मान गया, वो चाहते ही ये है कि वो इतिहास लिखे और ये लिखे कि शुषान कमजोर दिमाग का था, वो ये नहीं बताएंगे कि कैसा चाही क्या है, तो हमें ये decide करना है कि who will write the history, we will decide that.